प्रिय छात्र एवं छात्राओं, मैं आपका हिंदी विषय का शिक्षक महेंद्र धाकड़ और आज हम पढ़ेंगे हमारी हिंदी भाषा का चतुर्थ अध्याय, जिसका नाम है मेरी जीवन रेखा और जिसके लेखक हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी। महावीर प्रसाद द्विवेदी का जन्म सन अठारह में ग्राम दौलतपुर, जिला रायबरेली, उत्तर प्रदेश में हुआ था। आपने सन 1903 से 1920 तक सरस्वती पत्रिका का संपादन किया। 21 दिसंबर सन 1938 ईस्वी में इनका देहावसान हो गया। महावीर प्रसाद द्विवेदी के मौलिक ग्रंथों में नैषध चरित्र चर्चा, कालिदास की समालोचना, हिंदी भाषा की उत्पत्ति, अतीत स्मृति, विचार विमर्श, विज्ञान वार्ता आदि उल्लेखनीय है। अब हम हमारे अध्याय मेरी जीवन रेखा को समझेंगे। महावीर प्रसाद द्विवेदी की आत्मकथात्मक इस निबंध में उनके जीवन संघर्ष और साधना का परिचय मिलता है। उन्होंने जीवन में किन किन कठिन परिस्थितियों का सामना किया, उसके बारे में बताया गया है और इससे यह स्पष्ट होता है कि यदि दृढ़ संकल्प, आत्मविश्वास और निरंतर कठिन परिश्रम की क्षमता हो तो जीवन में उन्नति को कोई नहीं रोक सकता। लेखक और उनके मित्रों और हितैषियों ने अनेक पत्र लिखे। वे लेखक के मुख से उनकी जीवन तथा सुनना चाहते थे। लेखक ने उनकी भावनाओं का आदर करते हुए अपने जीवन के संबंध में कुछ बातें सूत्र रूप में दी है। अर्थात लेखक के दोस्तों के निवेदन पर लेखक ने अपनी जीवनी या आत्मकथा को प्रस्तुत किया है। लेखक कहते हैं कि उनके पिता देहाती थे, उनका वेतन दस रुपये मासिक था। लेखक ने देहाती स्कूल में उर्दू पढ़ी थी। तेरह वर्ष की आयु में वह रायबरेली के जिला स्कूल में अंग्रेजी पढ़ने चले गए थे। पारिवारिक कारणों से उन्हें स्कूली शिक्षा से आगे पढ़ने का अवसर नहीं मिला। इसके पश्चात लेखक ने अजमेर में पंद्रह रुपये मासिक पर नौकरी की। बचपन से ही लेखक की रुचि सुशिक्षित लोगों की संगति करने की ओर थी। इसके फलस्वरूप उन्होंने अपने लिए चार आदर्श निश्चित किए: समय की पाबंदी, रिश्वत न लेना, ईमानदारी से अपना काम करना और ज्ञान वृद्धि के लिए निरंतर प्रयत्न करते रहना। सतत अभ्यास से उन्होंने रेल की पटरियाँ बिछाने और उसकी सड़क की निगरानी का कार्य भी सीख लिया। महावीर प्रसाद द्विवेदी रेलवे में पचास रुपये महीने पर तार बाबू बने थे।
पहले तीन सिद्धांतों के अनुकूल आचरण करना तो सहज था, पर चौथे के अनुकूल सचेष्ट रहना कठिन था। तथापि सतत अभ्यास से उसमें सफलता भी होती गई। तार बाबू होकर भी टिकट बाबू, माल बाबू, स्टेशन मास्टर तक के काम उन्होंने सीख लिए थे। और इसी के आधार पर उनके बड़े अधिकारियों ने उनका प्रमोशन बहुत जल्द जल्द किया। और इसी सिलसिले में दस बारह वर्ष बाद उनकी मासिक आय उनकी योग्यता से कई गुना हो गई। परंतु कुछ समय के बाद उनके अधिकारी ने उनके द्वारा औरों पर अत्याचार करवाना चाहा। अधिकारी के आदेश पर उन्होंने स्वयं तो आठ बजे दफ्तर में आना स्वीकार कर लिया, पर दूसरों को प्रतिदिन प्रातः आठ बजे आने का आदेश देने से इनकार कर दिया। बात बढ़ने पर उन्होंने नौकरी से त्याग पत्र दे दिया। उनकी पत्नी ने भी लेखक के निर्णय का समर्थन किया और आठ आने रोज तक की आमदनी से घर का खर्च चलाने का भरोसा दिलाया। महावीर प्रसाद द्विवेदी को सरस्वती के संपादन कार्य से बीस रुपये मासिक वेतन और तीन रुपये डाक खर्च के लिए मिलते थे। उन्होंने उसी से ही संतुष्टि रहने का निश्चय किया। लेखक के पिता ईस्ट इंडिया कंपनी की एक पलटन में सैनिक या सिपाही थे। वे मामूली हिंदी पढ़े लिखे थे। वे बड़े देशभक्त थे। सिपाहियों के काम से छुट्टी पाने पर राम लक्ष्मण की पूजा किया करते थे। इसी से साथी सिपाहियों ने उनका नाम रखा था लक्ष्मण जी। गदर में पिता की पलटन बागी हो गई। जो बच निकले वे बच गए, बाकी जवान तोपों से उड़ा दिए गए। पलटन इस समय होशियारपुर पंजाब में थी। पिता ने भागकर अपना शरीर सतलज की बेगवती धारा को अर्पण कर दिया। एक या दो दिन बेहोशी की हालत में सैकड़ों कोस दूर आगे की तरफ़ कहीं वे किनारे लग गए। होश आने पर संभले और हरी मोटी घास के तिनके चूस चूस कर कुछ शक्ति संपादन की। मांगते खाते साधु वेश में कई महीनों बाद उनके पिता घर आए। इसके पश्चात उनके पिता बम्बई पहुँचे, जहाँ उन्होंने एक गोस्वामी जी के घर नौकरी की। उस गोस्वामी की मुलाजिमत में रहे, फिर सदा के लिए उसे छोड़कर घर चले आए। लेखक के दादा संस्कृतज्ञ थे और पलटनों को पुराण सुनाया करते थे। उनकी दादी ने उनके द्वारा इकट्ठी की हुई सैकड़ों हस्तलिखित पुस्तकों को बेचकर उनके पिता और चाचा का पालन पोषण किया। उनके पितृव्य दुर्गा प्रसाद में नए नए किस्से बनाकर कहने की अद्भुत शक्ति थी। उनके नाना और मामा भी संस्कृतज्ञ थे।
बचपन से ही लेखक का अनुराग तुलसी, रामायण और ब्रजवासी दास के ब्रजविलास पर हो गया था। भारतेंदु हरिश्चंद्र के कवि वचन सुधा और गोस्वामी राधाचरण के एक मासिक पत्र से उनका यह अनुराग और भी बढ़ गया। उनका यह अनुराग बहुत समय तक ज्यों का त्यों बना रहा। उन्होंने संस्कृत और अंग्रेजी की पुस्तकों के कुछ अनुवाद भी किए। जब मैं झांसी में था, तब वहाँ के तहसीली स्कूल के एक अध्यापक ने मुझे कोर्स की एक पुस्तक दिखाई। नाम था तृतीय रीडर। उसने उसमें बहुत से दोष दिखाए। उस समय तक मेरी लिखी हुई कुछ समालोचनाएँ प्रकाशित हो चुकी थी। इससे यह अध्यापक ने मुझे उस रीडर की भी आलोचना दिखाकर उन्हें लिखने और प्रकाशित करने का आग्रह किया। मैंने भी रीडर पढ़ी और अध्यापक महाशय की शिकायत को ठीक पाया। और इस समालोचना की बदौलत उसने सरस्वती पत्रिका का संपादन कार्य मुझे दे डालने की इच्छा प्रकट की। मैंने उसे स्वीकार कर लिया। यह घटना रेल की नौकरी छोड़ने के एक साल पहले की है। नौकरी छोड़ने पर उनके मित्रों ने उनकी सहायता करने की इच्छा प्रकट की, पर उन्होंने किसी की भी सहायता स्वीकार नहीं की। उन्होंने अपने अंगीकृत कार्य में सारी शक्ति लगा देने का निश्चय किया। इस कार्य से उन्हें जो थोड़ा बहुत अवकाश मिलता था, उसमें वे अनुवाद आदि का काम करते थे। उनके संपादन में सरस्वती का जैसे जैसे प्रचार बढ़ता गया वैसे वैसे उनकी आर्थिक स्थिति भी अच्छी होती गई। उन दिनों सरस्वती का काफ़ी सम्मान था। उसमें कुछ छापना बहुत महत्वपूर्ण समझा जाता था। लेखक को इस पत्रिका में छपवाने के लिए कई प्रलोभन दिए जाते थे, पर वह इन प्रलोभनों की परवाह किए बिना वही कार्य करते जिसमें वह पाठकों का लाभ समझते। वे पाठकों की रुचि का सदा ध्यान रखते थे और लेखों को संशोधित कर देते थे, जिससे उन्हें अधिक से अधिक पाठक समझ ले। उन्होंने अपनी विद्वता की झूठी छाप डालने की कभी भी कोशिश नहीं की। इस प्रकार हमारा अध्याय मेरी जीवन रेखा समाप्त होता है।